Welcome to Student Success by JS Dhanju. Students, fundamental की इस सीरीज को आगे हम कंटिन्यू कर रहे हैं। इससे पहले हम Fundamental की सीरीज के तीन पार्ट्स कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम पार्ट फोर को आगे बढ़ाएंगे। प्रीवियस तीन पार्ट्स में हम 150 क्वेश्चंस कंप्लीट कर चुके हैं और आज हम क्वेश्चन नंबर 151 से स्टार्ट करेंगे। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि स्टूडेंट्स, इस सीरीज में हमने सिर्फ वही क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं जो कि बार-बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिपीट होते हैं। सो, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये सीरीज आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। Let's start with question number 151। An error in computer is called, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, बग। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि एरर को हम बग भी बोलते हैं। तो बग क्या है? बग एक एरर है जो कि सोर्स कोड में होता है। सोर्स कोड क्या होता है? जैसे हमने प्रोग्राम की कोडिंग की तो उसे हम बोलते हैं सोर्स कोड। तो उस सोर्स कोड में जो एरर्स होते हैं उनकी वजह से जो हम रिजल्ट प्रोड्यूस करना चाहते हैं वो गलत आते हैं या हमारा सारा का सारा प्रोग्राम क्रैश हो जाता है। तो एरर्स को हम बग्स बोलते हैं जिनसे हमें अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स मिलते हैं। Next question, the instructions for starting the computer are housed on. तो इसका करेक्ट आंसर है option C, read only memory chip, जिसे हम रोम चिप बोलते हैं। तो कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए इंस्ट्रक्शंस कहां पे स्टोर होती हैं? तो रोम चिप में स्टोर होती हैं। तो हमने बायोस का नाम सुना होगा। बायोस की फुल फॉर्म होती है बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। तो ये बायोस जो है वो किस में होती है? तो बायोस जो है वो रोम में होती है। तो बायोस क्या है? वो इंस्ट्रक्शंस जो कि कंप्यूटर को चलाने के लिए हेल्पफुल होती है। तो बायोस रोम में स्टोर होती है। अच्छा, रोम के बारे में थोड़ा सा आपको और पता होना चाहिए। रोम की फुल फॉर्म तो आपको पता ही है, रीड ओनली मेमोरी। तो रोम क्या है? नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है। नॉन वॉलेटाइल का मीनिंग होता है जिस मेमोरी में पावर ऑफ होने के बाद भी डाटा लॉस्ट नहीं होता, उस मेमोरी को हम बोलते हैं नॉन वॉलेटाइल मेमोरी।
अच्छा, इसके साथ साथ आपको यह भी पता होना चाहिए कि वॉलेटाइल मेमोरी कौन सी है। तो वॉलेटाइल मेमोरी रैम है, जिसमें डाटा लॉस हो जाता है जब पावर ऑफ हो जाती है, लेकिन रोम में डाटा लॉस नहीं होता, इसीलिए इसे नॉन वॉलेटाइल मेमोरी बोला जाता है। अच्छा, यहां पे यह भी लिखा है ROM is used for the BIOS which tells the computer how to start. तो अभी मैं आपको बता चुका हूं। तो रोम चिप कुछ इस तरह की नजर आती है। तो ये देखिए, ये है एक मदरबोर्ड। मदरबोर्ड के ऊपर रोम लगती है, मतलब रोम में क्या होता है, बायोस। तो बायोस की फुल फॉर्म मैं आपको बता चुका हूं, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम। अच्छा, एक और क्वेश्चन रोम चिप या रीड ओनली मेमोरी चिप से रिलेटेड आता है और वो है फर्मवेयर। अच्छा, फर्मवेयर क्या चीज है? वही चीज कि स्टार्टअप टाइम पे जो इंस्ट्रक्शंस कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए यूज होती हैं उसे हम फर्मवेयर बोल देते हैं। मतलब वो सॉफ्टवेयर जो कंप्यूटर को स्टार्ट करने के लिए यूज होता है। जैसे हम मोबाइल्स की बात करें तो मोबाइल के मदरबोर्ड पे भी फर्मवेयर होता है, मतलब स्टार्ट करने के लिए इंस्ट्रक्शंस होती हैं जिसे हम फर्मवेयर बोलते हैं। तो वो भी रोम का ही पार्ट है। तो आपकी नॉलेज के लिए ये चीजें भी आपको पता होनी चाहिए। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो की pdf फाइल आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। pdf आप हमारे Telegram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स से मिल जाएगा। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब स्टूडेंट्स को एक बात बोलना चाहूंगा कि स्टूडेंट्स, कभी भी आपने आज का काम कल पे नहीं डालना। जो इंसान आज का काम कल पे डालता है वह लाइफ में कभी ग्रो नहीं कर सकता। सो अगर आपने यह डिसाइड किया है कि मैंने यह टॉपिक्स कंप्लीट करने के बाद ही सोने जाना है, तो आप उन टॉपिक्स को कंप्लीट करने के बाद ही सोने जाओ। इससे आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज आएगा और स्टेप बाय स्टेप आप सक्सेस की ओर बढ़ते चले जाओगे। तभी तो कहते हैं मंजिल उन्हीं को मिलती है जो निरंतर चलते हैं, because consistency is the key to success. Next question, find out who is not the inventor of transistors among following names. तो इनमें से कौन सा पर्सन है जो ट्रांजिस्टर्स की इन्वेंशन के पीछे नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, Lee de Forest. तो ये पर्सन ट्रांजिस्टर्स की इन्वेंशन के पीछे नहीं था, लेकिन ये तीन persons John Bardeen, William Shockley and Walter Brattain, तो इन तीनों ने क्या इन्वेंट किया था? ट्रांजिस्टर। तो आपको ये तीनों नेम्स पता होने चाहिए।
अच्छा, ट्रांजिस्टर्स कब इन्वेंट हुए थे? तो दिसंबर 23 1947 में ट्रांजिस्टर्स इन्वेंट हुए थे at Bell Laboratories in Morris Hill, New Jersey. तो थ्री इंडिविजुअल्स थे जिन्होंने ये इन्वेंशन की थी। कौन कौन से? William Shockley, John Bardeen and Walter Brattain, जो मैं अभी अभी आपको बता चुका हूं। तो इन तीनों पर्सन्स ने ट्रांजिस्टर की इन्वेंशन की थी। Next question, who is the inventor of ABC? सबसे पहले तो मैं बता दूं कि एबीसी क्या है। एबीसी एक कंप्यूटर है, तो इसकी इन्वेंशन किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, both of above. तो John V Atanasoff and Clifford Berry, तो ये दो पर्सन थे जिन्होंने एबीसी कंप्यूटर को इन्वेंट किया था। Next question, which of the following is the largest unit? तो इनमें से लार्जेस्ट यूनिट कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, डेटाबेस फाइल। अच्छा, सबसे छोटा यूनिट है फील्ड, उसके बाद आता है कि एक रिकॉर्ड, तो उसके बाद आ जाता है टेबल, और चार, पांच या दस टेबल्स मिलके एक क्या बनाते हैं? डेटाबेस। तो डेटाबेस सबसे बड़ा यूनिट है। Next question, a name और number used to identify storage location devices. Storage location का नाम या नंबर क्या कहलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है एन एड्रेस। तो कोई भी डाटा कहीं पे भी स्टोर्ड है उसका कोई ना कोई एड्रेस जरूर होता है, तो उसे किसी नेम या नंबर से जाना जाता है। Next question, which of the following is not computer language? तो इनमें से कौन सी कंप्यूटर लैंग्वेज नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, middle level language. तो एक होती है लो लेवल लैंग्वेजेस, जैसे मशीन लैंग्वेज, असेंबली लैंग्वेज, तो ये पहले यूज होती थी जब हाई लेवल लैंग्वेजेस नहीं होती थी। तो लो लेवल लैंग्वेजेस में जीरोस एंड वन से काम होता था एंड असेंबली में निमोनिक्स की हेल्प से काम होता था, लेकिन हाई लेवल लैंग्वेजेस में सिंटैक्स की हेल्प से काम होता है। मींस जैसे सिंपल इंग्लिश लिखते हैं ऐसे ही हर लैंग्वेज के अपने सिंटैक्स होते हैं। Next question, reading data is performed in magnetic disk by. तो मैग्नेटिक डिस्क में डाटा को रीड कैसे किया जाता था? तो इसका करेक्ट आंसर है option A, read write heads की हेल्प से। तो ये है एक रीड राइट हेड, तो ये यहां पे पॉइंट कर रहा है, तो ये इसकी हेल्प से सारा का सारा डेटा को असेस किया जाता है, रीड किया जाता है। Next question, an input output device at which data enters और लीव कंप्यूटर सिस्टम is, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी टर्मिनल। तो ये आपके सामने है एक टर्मिनल। टर्मिनल्स को सेंट्रल कंप्यूटर के साथ कनेक्ट किया जाता है और यहां से इनपुट दी जाती है, तो वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन सेंट्रल कंप्यूटर पे स्टोर होती है, तो उसी सेंट्रल कंप्यूटर से हमें आउटपुट मिलती है। तो टर्मिनल से रिलेटेड आगे भी हम एक क्वेश्चन कर चुके हैं, what is required when more than one person uses a central computer at the same time. तो इसका करेक्ट आंसर है टर्मिनल। तो टर्मिनल से सेम टाइम पे डिफरेंट पर्सन्स डिफरेंट टर्मिनल से काम कर सकते हैं और जो डेटा है वो एक सेंट्रल कंप्यूटर पे स्टोर होगा। Next question, which American computer company is called Big Blue? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में मैं आपको कंप्लीट बता देता हूं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है आईबीएम। तो आईबीएम एक ऐसी अमेरिकन कंप्यूटर कंपनी है जिसे बिग ब्लू के नाम से जाना जाता था। अच्छा, आईबीएम के बारे में और भी चीजें आपको क्लियर होनी चाहिए। तो आईबीएम की फुल फॉर्म है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स, तो इसे ही हम बिग ब्लू के नाम से जानते हैं। अच्छा, आईबीएम को और किस नाम से जाना जाता था पहले? तो computer tabulating recording company CTR के नाम से जाना जाता था पहले। तो 1924 में, 1924 में इसका नेम जो है वो चेंज कर दिया गया, तो इसका नेम रख दिया गया इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स, जिसे आप आज भी आईबीएम के नाम से जानते हो। तो आईबीएम से रिलेटेड ये सारी इंफॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए, ये सारे के सारे क्वेश्चन का रूप ले सकते हैं। Next question, when was the company named IBM? तो अभी मैं आपको बता के हटा हूं, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी 1924। अच्छा, आईबीएम से रिलेटेड एक और चीज मैं आपको बता दूं कि आईबीएम ओरिजिनली कब आई थी मार्केट में? तो 1911 में आई थी आईबीएम इन एडिकॉट न्यूयॉर्क। तब इसका नाम था कंप्यूटर टेबुलेटिंग रिकॉर्डिंग कंपनी। और जब इसको रीनेम किया गया इंटरनेशनल बिजनेस मशीन, तो वो कौन से ईयर में किया गया था? 1924 में। तो अगर आपको क्वेश्चन आए कि आईबीएम कब बनी, तो 1911 में। और अगर आपसे पूछा जाए कि नेम कब चेंज किया गया और इंटरनेशनल बिजनेस मशीन रखा गया, तो ये है 1924।
Next question, which of the following storage device can store the largest amount of data? तो इनमें से कौन सा डिवाइस है जिसमें सबसे ज्यादा डेटा स्टोर हम कर सकते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, हार्ड डिस्क। तो ये है एक हार्ड डिस्क, ये कैबिनेट में मदरबोर्ड के साथ ही कनेक्ट की जाती है सो that हम डाटा को इसमें स्टोर कर सकें। तो हार्ड डिस्क की कैपेसिटी सबसे ज्यादा होती है डाटा को स्टोर करने के लिए। तो ये one T B, two T B, five T B में आती है मोस्टली, लेकिन अगर आप इसकी कैपेसिटी और ज्यादा बढ़ाना चाहते हो तो आप ऑर्डर पे कंपनी से डिमांड कर सकते हो, तो वो भी आपको प्रोवाइड कर दी जाती है। तो हार्ड डिस्क वन और मोर मैग्नेटिक डिस्क को मिला के बनती है। अच्छा, हार्ड डिस्क को हम सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइस बोलते हैं और इसे हम एक्सिलरी मेमोरी भी बोल देते हैं। तो इसकी कैपेसिटी जो है वो मेन मेमोरी से ज्यादा ही होती है क्योंकि ये परमानेंटली डाटा स्टोर करती है और मेन मेमोरी जो है वो डाटा को टेम्परेरीली स्टोर करती है। लेकिन एक चीज यहां पे आपको पता होनी चाहिए कि ये मेन मेमोरी से स्लोअर होती है। अच्छा, हार्ड डिस्क की बात हुई है तो एसएसडी का भी आपको पता होना चाहिए। एसएसडी आजकल चलती है, इसकी फुल फॉर्म होती है सॉलिड स्टेट ड्राइव। एसएसडी का आजकल बहुत यूज हो रहा है, लेकिन इसका यूज क्यों होता है? क्योंकि ये फास्टर है और ये नॉन मैकेनिकल है, फ्लैश ड्राइव जिसे हम बोल देते हैं। जब हमने फास्ट ऑपरेशंस परफॉर्म करने हो, ऑपरेटिंग सिस्टम को अगर हम, अ, एसएसडी में रखते हैं तो उसकी स्पीड जो है वो इंक्रीज हो जाती है। मींस जितनी भी एप्स होगी, फ्रीक्वेंटली यूज्ड डेटा होगा, वो सारा हम एसएसडी में रखते हैं सो that उसकी स्पीड जो है वो ज्यादा रहे। और हार्ड डिस्क की एक एडवांटेज ये है कि वो चीपर होती है, महंगी नहीं होती, लेकिन एसएसडी जो है वो एक्सपेंसिव है। तो ये चीजें आपको हार्ड डिस्क एंड एसएसडी के बारे में पता होनी चाहिए। Next question, what do you call a single point on a computer screen? तो कंप्यूटर स्क्रीन पे सिंगल पॉइंट को क्या बोलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, पिक्सल। तो ये देखिए, जैसे ये एक पिक्चर है तो यहाँ पे ये छोटे-छोटे पॉइंट्स या इसको स्क्वायर्स बोल लो, तो ये सारे क्या हैं? पिक्सल्स। अच्छा, पिक्सल होता क्या है? तो ये देखें, यहाँ पे लिखा है pixel is represented by dot और स्क्वायर। तो अभी अभी मैंने पिक्चर में आपको बताया, on a computer monitor display screen, more the number of pixels more is the quality of image. जितने ज्यादा पिक्सल होंगे उतनी अच्छी क्वालिटी इमेज की होगी। तो पिक्सल एक स्मॉलेस्ट सिंगल कंपोनेंट है डिजिटल इमेज का।
तो ये सारे आपको क्या नजर आ रहे हैं, छोटे छोटे डॉट्स या स्क्वायर्स, पिक्सल्स हैं ये सारे। Next question, from which generation computers the printers were used? तो प्रिंटर्स कौन सी जनरेशन में आए थे? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, सेकंड जनरेशन। अच्छा, प्रिंटर्स आए थे सेकंड जनरेशन में, और ऑपरेटिंग सिस्टम कब आया था? ओएस या फिर माइक्रो प्रोसेसर कब आया था? तो ये दोनों क्वेश्चन भी आपको पता होने चाहिए, तो ये भी मैं आपको बता देता हूं। तो ओएस जो है वो थर्ड जनरेशन में आया था ऑपरेटिंग सिस्टम, और माइक्रो प्रोसेसर फोर्थ जनरेशन में आया था। तो ये तीनों क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफी बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में रिपीट हो चुके हैं, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। Next question, which of the following is internal memory? तो इनमें से इंटरनल मेमोरी कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, रैम। डिस्क या हार्ड डिस्क सेकेंडरी मेमोरी होती है, पेन ड्राइव भी सेकेंडरी मेमोरी है, सीडीज भी सेकेंडरी मेमोरी है, लेकिन जो रैम है वो प्राइमरी मेमोरी है, जिसे हम इंटरनल मेमोरी बोलते हैं। तो ये देखिए रैम, ये इस तरह की नजर आती है। तो रैम क्या है, मैं पहले भी काफी बार बता चुका हूं, फिर से बता रहा हूं कि रैम एक वॉलेटाइल मेमोरी है। वॉलेटाइल का मीनिंग होता है जब पावर ऑफ हो जाती है तो डेटा रैम से लॉस्ट हो जाता है। रैम को हम टेम्पररी मेमोरी इसीलिए बोलते हैं। Next question, which of the following is not a micro computer? तो इनमें से माइक्रो कंप्यूटर कौन सा नहीं है? माइक्रो कंप्यूटर कौन से हैं? जो छोटे साइज में होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है option D, none of above. Means ये सारे के सारे कंप्यूटर्स जो आपको यहां पे मेंशन्ड है ये सारे छोटे साइज में ही होते हैं, इसलिए इन्हें माइक्रो कंप्यूटर बोला जाता है। लैपटॉप पीसी, टैबलेट पीसी या डेस्कटॉप पीसी, तो ये सारे क्या हैं? माइक्रो कंप्यूटर्स। तो ये सारे जो आपको नजर आ रहे हैं ये माइक्रो कंप्यूटर्स की कैटेगरी में आते हैं। इवन जो मोबाइल्स होते हैं वो भी माइक्रो कंप्यूटर्स की कैटेगरी में आते हैं। Next question, which unit holds the data permanently? तो इनमें से कौन सा यूनिट है जो डेटा को परमानेंटली स्टोर करता है? तो मैं पहले भी बता चुका हूं, फिर से बताता हूं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? Option B, secondary storage unit. तो अभी मैंने बताया था कि हार्ड डिस्क, तो हार्ड डिस्क क्या है? एक सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट, जिसे हम एक्सिलरी मेमोरी भी बोलते हैं। तो हम कई बार block diagram of computer discuss कर चुके हैं। तो ये देखिए, जब यहां से हम देखते हैं इसमें कि इनपुट आती है तो ये प्राइमरी स्टोरेज के पास जाती है, फिर यहां से कंट्रोल यूनिट से पास होके अलग-अलग यूनिट्स में जाती है, जैसे अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट, Next question, which company is the biggest player in the microprocessor industry? तो कौन सी कंपनी है जो कि माइक्रो प्रोसेसर इंडस्ट्री में बिगेस्ट प्लेयर है, सबसे ऊपर है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, इंटेल। तो इंटेल बहुत ही फेमस है, आपने सुना होगा कि इंटेल के हम प्रोसेसर्स यूज करते हैं। तो Intel is the world's largest manufacturer of PC microprocessors. तो इंटेल अलग-अलग कंप्यूटर सिस्टम मैन्युफैक्चरर्स को माइक्रो प्रोसेसर्स प्रोवाइड करती है, जैसे Apple, Lenovo, HP, Dell etcetera. Next question, a computer program that converts an entire program into machine language is called a। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, कंपाइलर। तो जो कंपाइलर है वो हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करता है और एंटायर प्रोग्राम को एक ही बार में कन्वर्ट कर देता है। तो यहां पे मैं एक चीज और बता दूं कि कंपाइलर और इंटरप्रेटर में क्या डिफरेंस है। तो जो इंटरप्रेटर है वो प्रोग्राम को लाइन बाय लाइन कन्वर्ट करता है हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में, लेकिन कंपाइलर एंटायर प्रोग्राम को एक ही बार में हाई लेवल लैंग्वेज से लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर देता है। तो इंटरप्रेटर से रिलेटेड क्वेश्चन भी कई बार एग्जाम में आता है। Next question, ASCII stands for. तो अस्काई की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option A, American Standard Code for Information Interchange. ASCII से रिलेटेड एक तो आपको फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, बिकॉज ये फुल फॉर्म बहुत ही बार एग्जाम्स में रिपीट होती है। उसके बाद एक और क्वेश्चन है कि अस्काई में अल्फाबेट्स, न्यूमेरिक या स्पेशल कैरेक्टर्स कितने बिट्स से रिप्रेजेंट होते हैं? तो सेवन बिट्स से ये रिप्रेजेंट होते हैं, या ये कह सकते हैं कि अस्काई जो है वो सेवन बिट बाइनरी नंबर है। Next question, which of the following is the storage device? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, all of above. तो ये सारे के सारे स्टोरेज डिवाइस हैं, जैसे tapes, hard disk, floppy disk, इसके अलावा भी सीडीज, डीवीडीज, ब्लू रे डिस्क। तो ये सारे क्या करते हैं, डाटा को स्टोर करने के लिए यूज होते हैं। तो ये देखिए, ये सारे स्टोरेज डिवाइसेस आपके सामने हैं। Next question, which of the following required large computer memory? तो इनमें से कौन सी चीज ज्यादा कंप्यूटर मेमोरी कंज्यूम करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, all of above, means images, graphics, voice, videos, ये सारी लार्ज मेमोरी कंज्यूम करती है। Next question, who designed the first electronic computer ENIAC?
तो फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर इनायक किसने डिजाइन किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, JP Eckert and J W Mauchly. तो इनायक को ये दो पर्सन्स ने इन्वेंट किया था। अच्छा, इनायक की फुल फॉर्म तो आपको पता होनी ही चाहिए, electronic numerical integrator and computer. तो इसे ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर सेकंड बनाया गया था यूनाइटेड स्टेट्स में। Next question, central processing unit is combination of. तो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कौन कौन से यूनिट को मिला के बनता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, arithmetic logic and control unit. तो ये देखिए, ये है सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो ये दो चीजों को मिला के बनता है, control unit and arithmetic and logic unit. Next question, IBM 1401 computer was. तो ये IBM 1401 कौन सा कंप्यूटर था? तो इसका करेक्ट आंसर है option A, mainframe computer. तो फर्स्ट एंड सेकंड जनरेशन में जितने भी कंप्यूटर्स बनाए गए थे तो वो मोस्टली मेन फ्रेम कंप्यूटर्स ही होते थे। तो अब यहां से क्वेश्चन आता है कि IBM 1401 कौन सी जनरेशन का कंप्यूटर है? तो ये सेकंड जनरेशन कंप्यूटर है। तो IBM 1401 second generation computer है और नेपाल का फर्स्ट कंप्यूटर है। The first computer introduced in Nepal was, तो ये भी IBM 1401 है। तो IBM 1401 से रिलेटेड हमने थ्री क्वेश्चन यहां पे कर लिए। Next question, time during which a job is processed by computer is. तो जिस टाइम पे कंप्यूटर द्वारा जॉब्स को प्रोसेस किया गया जाता है उस टाइम को हम क्या बोलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, एग्जीक्यूशन टाइम। तो जब प्रोग्राम रनिंग स्टेट में होता है तो उसे हम बोलते हैं एग्जीक्यूटिंग। तो रन टाइम या फिर एग्जीक्यूशन टाइम वो सेम चीज है जब प्रोसेसिंग हो रही होती है लाइफ साइकिल फेज में। Next question, CD ROM stands for. तो इसका करेक्ट आंसर है option D, compact disc read only memory. तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है जो मोस्टली पता होता है, लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज है कि स्टैंडर्ड कॉम्पैक्ट डिस्क कितने एमबी डाटा स्टोर करती है? तो 650 एमबी डाटा स्टोर होता है स्टैंडर्ड कॉम्पैक्ट डिस्क में। और आजकल जो कॉम्पैक्ट डिस्क है उसमें कितना डाटा स्टोर हो जाता है? 700 एमबी।
Next question, which unit converts user data into machine readable form? तो कौन सा यूनिट है जो डेटा को मशीन रीडेबल फॉर्म में कन्वर्ट करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, इनपुट यूनिट। अच्छा, जब डेटा को हम इनपुट करते हैं इनपुट यूनिट से, तो ये इनपुट यूनिट जो है वो कन्वर्ट करता है इसे कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में, ताकि जब ये कंप्यूटर के पास जाए तो कंप्यूटर को उस डेटा के बारे में समझ आ सके, क्योंकि कंप्यूटर जो है वो डेटा को जीरोस एंड वंस की फॉर्म में ही अंडरस्टैंड करता है। तो कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म कौन सी है? Binary. Next question, which unit is known as nerve centre of computer? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नर्व सेंटर ऑफ कंप्यूटर हम किसे बोलते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, control unit. Next question, which of the following memories needs refresh? तो ये पहले भी हम क्वेश्चन कर चुके हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, काफी बार रिपीट होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, डी रैम। तो डी रैम की फुल फॉर्म होती है डायनेमिक रैंडम एक्सेस मेमोरी। तो डी रैम को बार बार रिफ्रेश किया जाता है, इसीलिए इसे डायनेमिक रैम बोला जाता है। तो डी रैम कुछ इस तरह की नजर आती है। Next question, what type of device is computer keyboard? तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। कीबोर्ड को हम कौन सा डिवाइस मानते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इनपुट डिवाइस। तो कीबोर्ड का तो सबको पता है कि ये एक इनपुट डिवाइस है जिससे हम कंप्यूटर को इनपुट देते हैं। Next question, which is the limitation of high level language? तो हाई लेवल लैंग्वेज की लिमिटेशन क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, लो एफिशिएंसी। तो ये जो हाई लेवल लैंग्वेज है इसकी एफिशिएंसी लो होती है, बिकॉज जो हाई लेवल लैंग्वेज है उसको कंपाइलर के द्वारा लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट किया जाता है। तो यही लो लेवल लैंग्वेज जो है वो कंप्यूटर को समझ आती है, तो इसकी एफिशिएंसी जो है वो लो होती है, बिकॉज ये जो लो लेवल लैंग्वेज है वो जीरोस एंड वंस की फॉर्म में होती है और इसे कंप्यूटर बहुत जल्दी से अंडरस्टैंड करता है। तो हाई लेवल लैंग्वेज की एफिशिएंसी लो होती है और मशीन लेवल लैंग्वेज या बाइनरी लेवल लैंग्वेज की एफिशिएंसी हाई होती है। Next question, in how many generations a computer can be classified? तो कंप्यूटर कितनी जनरेशंस में क्लासिफाई किया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, 5।
इस क्वेश्चन को हम काफी बार पहले भी कर चुके हैं, लेकिन मैं फिर से आपको बता देता हूं कि कंप्यूटर को फाइव जनरेशंस में क्लासिफाई किया जा सकता है, first, second, third, fourth and fifth. तो फर्स्ट जनरेशन में वैक्यूम ट्यूब्स एंड वाल्व्स आई थी, सेकंड में ट्रांजिस्टर्स, थर्ड में आईसीज इंट्रोड्यूस हुए थे, फोर्थ में एलएसआई एंड वीएलएसआई टेक्नोलॉजी आई थी, फिफ्थ में यूएलएसआई टेक्नोलॉजी आई थी एंड उसके साथ साथ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस भी आ गई थी। Next question, who build the first mechanical calculator? तो फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटर किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, ब्लेज पास्कल। तो ब्लेज पास्कल ने जो कैलकुलेटर बनाया था उसे हम पास्कलिन के नाम से भी जानते हैं और इसे अर्थमेटिक मशीन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये अराउंड अर्ली सेवनटीन्थ सेंचुरी में बनाया गया था। Next question, which is valid statement? तो इसका करेक्ट आंसर है option A, one K B is equals to one zero two four bytes. तो ये देखिए, ये है आपके पास यूनिट्स, तो ये सारे आपको पता होने चाहिए। तो ये देखिए, वन किलोबाइट या वन के बी जो है वो वन जीरो टू फोर बाइट्स के इक्विवेलेंट है। तो ये टेबल मैं पहले भी करवा चुका हूं, आप अच्छे से इस टेबल को रीड कर लीजिए। Next question, the most important advantage of video disc is. तो वीडियो डिस्क की सबसे बड़ी एडवांटेज कौन सी है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, पोटेंशियल कैपेसिटी। तो वीडियो डिस्क की कैपेसिटी बहुत ज्यादा होती है ताकि हम इसमें ज्यादा से ज्यादा डाटा को स्टोर कर सकें। तो ये अलग-अलग कैपेसिटीज में आती हैं वीडियो डिस्क्स, जैसे सीडीज, डीवीडीज, फिर ब्लू रे डिस्क्स, जिनमें हम जीबीज में भी डाटा एंटर कर सकते हैं। Next question, which of the following generation computers had expensive operation? तो कौन सी जनरेशन के कंप्यूटर्स के ऑपरेशंस एक्सपेंसिव होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, फर्स्ट जनरेशन। तो फर्स्ट जनरेशन में जितने भी कंप्यूटर्स आए थे या जितने भी हम काम करते थे वो सारे एक्सपेंसिव थे, बिकॉज ये कंप्यूटर्स बहुत बड़े होते थे, बड़े साइज में होते थे, तो बहुत सारे कंपोनेंट्स यूज होते थे यहाँ पे, ओल्ड कंपोनेंट्स जो कि बहुत ही एक्सपेंसिव होते थे और इनमें ऑपरेशंस परफॉर्म करना भी बहुत ही एक्सपेंसिव था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्सर इज, तो इसका करेक्ट आंसर है option B, thin blinking line.
अच्छा, ये देखिए, जैसे मैं यहां पे क्लिक कर रहा हूं तो ये आपको ये थिन ब्लिंकिंग लाइन नजर आ रही है, ये वाली यहां पे गई, यहां पे गई, तो ये नजर आ रही होगी आपको यहां पे। तो ये क्या है, एक कर्सर। कर्सर की हेल्प से हम डॉक्यूमेंट में कहीं पे भी मूव कर सकते हैं। Next question, which device is used to backup the data. तो कौन से डिवाइस का यूज हम डाटा का बैकअप लेने के लिए करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है option D, all of above. तो थोड़ी देर पहले भी हमने कुछ इसी तरह का क्वेश्चन किया था, लेकिन वहां पे ऑप्शंस कुछ और थी। तो ये सारी की सारी चीजें जो हैं वो डाटा को स्टोर करने के लिए यूज होती हैं। Next question, all modern computer operate on. तो ये जो मॉडर्न कंप्यूटर्स हैं वो किस चीज पे ऑपरेट करते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, डेटा। तो कोई भी कंप्यूटर हो वो सारे के सारे किस पे वर्क करते हैं? डेटा पे। जब इन्हें इनपुट मिलेगी in the form of data तो उसी को ये प्रोसेस करके इंफॉर्मेशन बनाते हैं। जैसे ये देखिए, यहां पे इनपुट दी गई in the form of data, फिर उसे प्रोसेस किया गया और आउटपुट में क्या आई? Information. Next question, the computer that can input analog signals and return result in digital form. तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, हाइब्रिड कंप्यूटर्स। तो जो भी तो जो भी कंप्यूटर एनालॉग एंड डिजिटल पे वर्क करता है, मतलब दोनों कैटेगरीज के कंप्यूटर पे, तो उसे हम बोलते हैं हाइब्रिड कंप्यूटर। एनालॉग पे काम करने वाले कंप्यूटर्स एनालॉग होते हैं, डिजिटल पे काम करने वाले डिजिटल कंप्यूटर्स होते हैं, और इन दोनों की कॉम्बिनेशन को हम बोलते हैं hybrid computers. Next question, fifth generation computer is also known as. तो इसका करेक्ट आंसर है option A, knowledge information processing system. तो फिफ्थ जनरेशन कंप्यूटर्स जो हैं वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड है। तो जब भी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात आती है तो उसमें हम बात करते हैं वॉइस रिकॉग्निशन, फेस रिकॉग्निशन या power of thinking and reasoning. तो ये किसमें आ जाते हैं? नॉलेज इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग सिस्टम में। Next question, which of the following are two main components of CPU. तो सीपीयू के दो मेन कंपोनेंट्स कौन से होते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, control unit and ALU. तो अभी अभी मैंने पहले भी आपको बताया है कि सीपीयू दो पार्ट्स में डिवाइडेड होता है। तो ये क्वेश्चन डिफरेंट तरह से कई बार आता है। तो control unit and arithmetic logic unit.
तो यहां पे भी सेम ही बात पूछी है, लेकिन थोड़ा सा घुमा के पूछी गई है। Next question, which of the following is input device? तो इनमें से इनपुट डिवाइस कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, स्कैनर। स्कैनर एक इनपुट डिवाइस है और बाकी जो बाकी बचते हैं स्पीकर, मॉनिटर एंड प्रोजेक्टर, तो ये क्या है? Output devices. Next question, the actual execution of instructions happens in, तो इसका करेक्ट आंसर है option A, ALU, arithmetic and logic unit. तो ये है एक सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो इसमें एक्चुअल एग्जीक्यूशन कहां पे होगी? तो इस यूनिट में होगी actual execution, arithmetic and logic unit. तो कंट्रोल यूनिट जो है वो कंट्रोल करता है सारे के सारे ऑपरेशंस को। तो स्कैनर कुछ इस तरह का नजर आता है। यहां पे हम कोई भी पेज जिसपे कोई इमेज या टेक्स्ट है वो रखते हैं और वो सारा का सारा टेक्स्ट या डेटा वो कंप्यूटर में मॉनिटर पे हमें शो हो जाता है। तो ये एक फोटोकॉपी मशीन की तरह वर्क करता है जो कि डिजिटल फॉर्म में उस इमेज या डेटा को हमारे कंप्यूटर में प्रेजेंट करता है। Next question, daisy wheel printer is a type of, तो डेजी व्हील प्रिंटर जो है वो कौन सी टाइप का प्रिंटर होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, इंपैक्ट प्रिंटर। अच्छा, ये देखिए यहां पे प्रिंटर्स को क्लासिफाई किया गया है। इंपैक्ट प्रिंटर कौन कौन से हैं एंड नॉन इंपैक्ट प्रिंटर कौन कौन से हैं। तो डेजी व्हील किस कैटेगरीज में आता है? इंपैक्ट प्रिंटर। बाकी impact printer, drum printer, dot matrix, non impact होते हैं इंकजेट या डेस्कटॉप प्रिंटर और लेजर प्रिंटर। तो यहां पे भी डिफरेंट तरीके से यहां पे कैटेगराइज किया गया है प्रिंटर्स को, आप ये भी देख सकते हो। Next question, artificial intelligence is associated with which generation? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कौन सी जनरेशन से एसोसिएटेड होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, फिफ्थ जनरेशन। तो इसके बारे में मैं पहले भी बता चुका हूं कि फिफ्थ जनरेशन में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आई थी। तो artificial intelligence knowledge information processing system पे डिपेंडेंट होती है, जिसमें voice recognition, face recognition etcetera चीजें आती हैं। Next question, what is a light pen? तो लाइट पेन क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है option B, optical input device. अच्छा, एक और ऑप्टिकल डिवाइस होता है और वो है माउस। तो माउस को भी ऑप्टिकल डिवाइस बोला जाता है, जो कि आजकल तो जिस माउस के नीचे जो लाइट, रेड कलर की लाइट हमें नजर आती है उसे हम ऑप्टिकल माउस बोलते हैं। उससे पहले कुछ माउस आते थे जिसके नीचे बॉल होती थी, तो उन्हें हम मैकेनिकल माउस बोलते थे। Next question, each model of computer has, तो कोई भी कंप्यूटर का मॉडल हो उसमें कौन सी लैंग्वेज होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, मशीन लैंग्वेज।
तो हर कंप्यूटर की मशीन लैंग्वेज जरूर होती है, बिकॉज कंप्यूटर को सिर्फ और सिर्फ मशीन लैंग्वेज ही समझ आती है जो लो लेवल लैंग्वेज है या फिर बाइनरी लैंग्वेज है, और बाइनरी लैंग्वेज में जीरोस एंड वंस होते हैं। तो लाइट पेन कुछ इस तरह का नजर आता है। लाइट पेन का यूज अगर आप बात करो तो हमने देखा होगा कि जब क्रिकेट का मैच चल रहा होता है और वो टीवी पे टेलीकास्ट हो रहा होता है तो वहां पे कमेंटेटर्स कई बार क्या करते हैं, लाइट पेन की हेल्प से प्लेयर्स को राउंड कर देते हैं। तो वो किसके यूज से कर रहे हैं, लाइट पेन से। तो कंप्यूटर की स्क्रीन या मॉनिटर पे जब हमने किसी चीज को मार्क करना होता है तो लाइट पेन वहां पे भी यूज होता है। अच्छा स्टूडेंट्स, ये fundamental की सीरीज का लास्ट पार्ट है और हमने इसमें फोर पार्ट्स कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आपने प्रीवियस पार्ट्स को अभी तक नहीं देखा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके उन पार्ट्स को भी देख सकते हो। स्टूडेंट्स, अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो आप STUDENT SUCCESS चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर जरूर करो ताकि आपके फ्रेंड्स भी इस वीडियो का बेनिफिट ले सकें। Thank you for watching.